नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। बिहार में बड़ी संख्या में अवैध नियोजित शिक्षक पकड़े जा चुके हैं, तो बहुतों के खिलाफ जांच अभी लंबित है। जिन शिक्षकों की कारगुजारी पकड़ी जा चुकी है उनके खिलाफ भी कार्रवाई करने में प्रशासन और नियोजन इकाइयों के हाथ पांव फूल रहे हैं। हाईकोर्ट के आदेश पर अब नियोजन इकाइयों पर कार्रवाई की तैयारी चल रही है। आपको बता दें कि बिहार में सक्षमता परीक्षा ली जा रही थी ताकि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिया जा सके। इस सक्षमता परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन मंगाए गए। ऑनलाइन आवेदन में जो प्रमाण पत्र जमा किए गए शिक्षकों के द्वारा, उसमें कई प्रमाण पत्र फर्जी भी पाए गए, जिन पर कार्रवाई करने की बात कही जा रही थी। और यही कार्रवाई करने के लिए KK Pathak तैयार भी थे, लेकिन इस बीच हुआ ऐसा कुछ कि KK Pathak बहुत ज़्यादा नाराज हो गए हैं। दरअसल जो फाइल था जिसमें प्रमाण पत्र था, सक्षमता परीक्षा वन जो ली गई थी उसके प्रमाण पत्र जितने भी थे उन सभी प्रमाण पत्र फाइल सहित गायब हो गए हैं विभाग से। तो ये एक बड़ी खबर है जिस पर KK Pathak नाराज चल रहे हैं। बिहार के विभिन्न जिलों में फर्जी प्रमाण पत्र पर शिक्षक की नौकरी करने वालों की खासी संख्या रही है। इनके प्रमाण पत्रों की जांच चल रही है और जो फर्जी मिल रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी हो रही है। हालांकि कार्रवाई की गति काफी धीमी है, ये कड़वी सच्चाई है। यही कारण है कि बिहार के 815 अवैध घोषित शिक्षकों के खिलाफ अब तक कार्रवाई लंबित है। इस बीच विभाग ने उन नियोजन इकाइयों की सूची तैयार कर रखी है जिनके यहां से नियोजित शिक्षकों का प्रमाण पत्र वाला फोल्डर गायब है। कल तक विभाग की नियोजन इकाइयों की कार्यशैली और कारगुजारी की नजर नहीं थी, लेकिन अब विभाग को पूरा भरोसा है कि नियोजित शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की जांच वर्षों से लंबित है, तो इसके लिए सिर्फ और सिर्फ नियोजन इकाइयां ही जिम्मेदार हैं। अब तो हाईकोर्ट भी नियोजन इकाइयों के प्रति गंभीर हो गया है। कोर्ट के आदेश पर ही विभाग ने नियोजन इकाइयों के खिलाफ एक्शन की तैयारी कर रखी है। खास बात यह है कि एक तो अवैध घोषित शिक्षकों के खिलाफ न नियोजन इकाइयों द्वारा कार्रवाई की जा रही है और न शेष शिक्षकों का फोल्डर उपलब्ध कराया जा रहा है ताकि जांच पूरी की जा सके। गौरतलब है कि नियोजन इकाइयों के सचिव के जिम्मे ही पंचायत, प्रखंड, जिला का कागजात रहता है। इन कागजातों में शिक्षक नियोजन से जुड़ा कागजात भी शामिल है, जिस कागजात को नियोजन इकाई यानी सचिव उपलब्ध नहीं करा सके हैं। इसी कारण सीधे नियोजन इकाई के सचिव को जिम्मेदार मान विभाग कार्रवाई करने की तैयारी में है। बताया गया है कि सूबे में तीन लाख बावन हजार नौ सौ सत्ताईस शिक्षक पुस्तकालयाध्यक्ष के नियोजन की वैधता की जांच बाकी है।
जांच में अवैध मिले शिक्षकों के प्रति प्रशासन की भी कथित सहानुभूति रही है। वहीं नियोजन इकाइयों की मेहरबानी जग जाहिर रही है। यही कारण है जांच में अवैध शिक्षक की पुष्टि और प्राथमिकी के बावजूद सूबे में 815 शिक्षकों को सेवा से बर्खास्त नहीं किया जा सका है। गत माह तक यह स्थिति थी। हद तो ये है कि विभाग डीईओ को कार्रवाई की याद दिलाता रहा है, लेकिन विभाग का पत्र डीईओ कार्यालय में फाइलों में रखकर बांध दिया जाता है। अन्यथा इतनी बड़ी संख्या में अवैध शिक्षकों के खिलाफ कार्रवाई पूरी हो गई होती। तो ये एक बड़ा मामला है जिसमें फाइल तो गायब ही है। अब KK Pathak जो है साढ़े तीन लाख शिक्षकों पर गाज गिराने वाले हैं और पाठक के रडार पर वो शिक्षक आ गए हैं और जो फर्जी हैं उन पर जो है कार्रवाई होना भी सुनिश्चित किया जा रहा है। हालांकि फाइल जो है उसे भी ढूंढा जाएगा, लेकिन वो गायब कैसे हुआ ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। इस खबर में इतना ही है। आपका क्या कहना है इस खबर पे, ये सब हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएं और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। धन्यवाद।